नमस्कार साथियों, मैं हूं एडवोकेट अशोक चौधरी। साथियों, आज अपन कतर से रिलेटेड बात करेंगे। जी हाँ साथियों, पिछली बार अपन ने बात किया था विजिट वीज़ा, उसमें काम कैसे मिलता है, क्या खर्चा आता है। बाद में अपन ने बात किया कतर के कंपनी के वीज़ा कैसे खर्चा, कितनी इसमें इनकम हो सकती है। आज अपन बात करेंगे कतर का आज़ाद वीज़ा। जी हाँ साथियों, कतर का भी आज़ाद वीज़ा होता है। इस कतर, दुबई का तो आज़ाद वीज़ा लोगों ने सुना है, कुवैत का सुना है, लेकिन कतर का बहुत कम लोगों ने आज़ाद वीज़ा सुना है। तो आज अपन आज़ाद वीज़ा से बात करेंगे, ये कैसे मिलता है, कैसे होता है, कितना खर्चा आता है, इसमें क्या कंडीशन बाउंडेशन होती है। तो शॉर्टली तरीके से अपन शुरुआत करते हुए शुरू करते हैं। ठीक है साथियों, तो साथियों अपन ने हेडिंग ये रखी है कतर आज़ाद वीज़ा जॉब। जी हाँ साथियों, कतर में आज़ाद वीज़ा, अब बात यह आ जाती है साथियों, आज़ाद वीज़ा क्या होता है, तो शॉर्टली तरीके से बता दूं, आज़ाद वीज़ा का मतलब ये होता है कि आपने कंपनी में मोटा पैसा भर दिया, दो साल का वीज़ा ले लिया पैसा दे के, ठीक है, कंपनी ने आपको वीज़ा लगा के दे दिया, आप आज़ाद हो, कंपनी का आपके ऊपर कोई प्रेशर और कोई दबाव नहीं होगा। आपके पास पासपोर्ट में वीज़ा लगा हुआ जेब में है, जहां मर्जी आप काम कर सकते हैं, आप कहीं रहें, खाएं पिएं, कहीं काम करें, कितना ही कमाएं, कंपनी को कोई मतलब नहीं होता है। ठीक है, इसी का नाम आज़ाद वीज़ा है। ठीक है साथियों, अब कमेंट में लोग ये भी करते हैं दुबई का आज़ाद वीज़ा नहीं होता। अरे भाई, दुबई का भी होता है, कुवैत का भी होता है, इसमें भी लोग कमेंट करेंगे, लेकिन कोई नहीं, उनको इग्नोर करते हैं। तो साथियों, सबसे पहले इसमें माइनस पॉइंट क्या आता है आज़ाद वीज़ा का, कि वीज़ा महंगा पड़ता है, लगभग डेढ़ लाख रुपए। अब लोग बोलेंगे सर दो लाख आता है, लेकिन मैं मानता हूँ डेढ़ लाख में कतर का वीज़ा मिल जाता है, क्योंकि मेरे रिलेटिव रहते हैं, मैंने उनके पूछा था कि भैया, उन्होंने बताया छः साढ़े छः का भाव वहाँ पे चल रहा है, साढ़े छः हज़ार के लगभग, तो डेढ़ लाख इंडियन रुपीज़ में आराम से आपको ये वीज़ा डेढ़ लाख में टिकट, वीज़ा, स्टाम्पिंग वगैरह सब कंप्लीट हो जाता है, एजेंट का कमीशन भी शामिल है। अगर आप कुवैत अपने कतर जाते हो तो इससे ऊपर पैसा बिल्कुल नहीं दें। ठीक है साथियों, दूसरा इसमें माइनस पॉइंट ये आता है कि महंगा वीज़ा होने के साथ हर आदमी इसको अफोर्ड नहीं कर पाता। दूसरी बात, रहना खाना खर्चा खुद का होता है वहाँ पे, ये नहीं कि कंपनी में गए तुम तामड़े डाल दिए कंपनी शाम को ही खाना कंपनी देगी, ऐसा नहीं है, खुद को मैनेज करना पड़ता है। यहाँ पे रहना खुद का, वहाँ पे रूम रेंट पे लेना होता है, खाने का जितना भी सामान वो अवेलेबल करवाना, अन्य जो भी खर्चा होता है वो अपना खर्चा लगता है आज़ाद वीज़ा में। ठीक है साथियों, लेकिन इसको कौन वीज़ा इसको लेना चाहेगा, काम के जानकार आदमी ही को ये वीज़ा लेना चाहिए, जो आदमी अच्छी तरह से काम जानता है और वो इसको ये लगता है कि अपन ये काम कर लेंगे वहाँ जाके, वो ही ये वीज़ा लें, बाकी अदरवाइज ये वीज़ा लेने की कोशिश ना करें। लोकल जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। अब ये आज़ाद वीज़ा दुबई का डालने के बाद मेरे पास कॉल आने लगे, सर हमें आज़ाद वीज़ा, अरे भाई आज़ाद वीज़ा लेके करोगे क्या, वहाँ पे आपका कोई बंदा लिंक आपका है ही नहीं, आप एयरपोर्ट से उतर के जाओगे कहाँ पे, क्या करोगे, कहाँ से क्या करोगे। आज़ाद वीज़ा लेने से पहले सौ बार सोचे कि वहाँ पे आपका कोई जानकार, इनडायरेक्ट जानकार बंदा है, वो आपकी हेल्प करेगा, क्योंकि यहाँ से आप जाके उसके पास रह सकते हो, वो आपको जॉब लगवाएगा, वीज़ा लगवा देगा, फिर आप धीरे धीरे आपको ही नॉलेज हो जाएगा तो आप उससे ज़्यादा होशियार हो जाओगे। ठीक है, तो ये जानकारी बहुत ज़रूरी है। मेहनती हार्ड वर्कर होना बहुत ज़रूरी है।
भैया इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है मेहनती और हार्ड वर्कर, क्योंकि एक एक एग्जांपल मैं देता हूँ कि गांव में अपने वहाँ अपन मजदूरी खेत में मान लीजिए किसी मजदूर को लेके जाते हैं, कितने घंटे काम करता है? दस घंटे काम करता है, ठीक है। उसको अपन बैठने नहीं देते और उसको भी पता है कि आज करेंगे तो कल बुलाएगा, ये कंडीशन होती है। पाँच इस खेत, पाँच दिन आज यहाँ कर लिया, दस दिन उस खेत में कर लिया, पंद्रह दिन उसके पास कर लिया, एक महीने में मान लो तीन लोगों के पास जॉब कर लिया, तो तीनों लोगों से पैसा इकट्ठा करना सबसे बड़ी बीमारी हो जाती है। क्योंकि पैसा, काम तो आपसे हर कोई करवा लेगा यार, लेकिन पैसा निकालना कितनी मुश्किल बात है। तो बंदा हार्ड मेहनती हार्ड वर्कर होना चाहिए जो पैसों का कलेक्शन कर सके और जो मेहनत से पैसा कमा सके, कम से कम बारह से तेरह तेरह घंटे ड्यूटी कर सके, क्योंकि इसका एक्स्ट्रा बीस हज़ार रुपये खर्चा महीने का आने वाला है वहाँ जो रहेगा। ठीक है साथियों, काम खुद को ढूंढना पड़ता है। एग्जाम्पल गांव की बात कर लें, गांव में जो मजदूरी लोग मजदूर करने वाले होते हैं, उसने दस दिन इसका किया, बीस दिन इसके किया, पाँच दिन इसके किया, ऐसा होता है ना। तो काम खुद को ढूंढना पड़ता है। एक ठेकेदार के पास एक महीने कर लिया, उसने बोला भैया मेरे पास कल काम नहीं है, तो आपको तो रात को खाना खाने से पहले वहाँ पे दूसरी जगह साइड पे जाके किसी से सेटिंग करके सुबह की जॉब की तलाश करके फिर खाना खाना होता है। ठीक है, तो ये बात इंपॉर्टेंट है, खुद को काम ढूंढना पड़ेगा आज़ाद वीज़ा में जाते हो तो। और दूसरा सातवां पॉइंट है मेडिकल खुद का। अगर आपकी कोई बीमारी हो गई, कुछ भी प्रॉब्लम हो गई, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस, तो आपका खुद का खर्चा लगेगा, अन्य कोई भी खर्चा एक्स वाई जेड। आप यहाँ से 50 किलोमीटर दूर जॉब में जा रहे हैं, आपका बस का किराया लगेगा आने जाने का, आपको पानी की बोतल भी चाहिए, आपको खाना भी चाहिए, सब कुछ आपका रहेगा, कंपनी कोई कुछ नहीं देती। ठीक है साथियों, तो साथियों ये मैंने आपको बता दिए कंपनी के माइनस, आज़ाद वीज़ा के ये जो माइनस तो नहीं बोल सकते, लेकिन ये खुद को हैंडल करना पड़ता है। ये बंदा अगर हैंडल आप कर लेते हो तो आप दुबई में, कुवैत में या कतर में आज़ाद वीज़ा में जाने की सोचें। अब बात कर लेते हैं कि इसमें पैसा कितना बंदा कमा सकता है। तो साथियों मान के चलें कि कंपनी में बीस पच्चीस हज़ार बंदा आराम से कमाता है, तो उससे कम से कम तीन गुना पैसा यहाँ पे कमा सकता है। मेरे मानने के हिसाब से पचास हज़ार से लाख रुपए तक बंदे कमाते हैं। ठीक है, पचास साठ हज़ार तो कमाने वाले मेरे जानकार भी बहुत हैं। ठीक है, वो उन वो ठेकेदार के पास काम करते हैं तो उनको थोड़ा कम मिलता है। बाकी इसमें भी जॉब अलग हो गए ना, जैसे मेसन है तो उसको कम मिलेगा, टाइल मेसन, प्लम्बर हो गया, इलेक्ट्रिशियन हो गया तो वो अलग है ना, उनका तो प्रोसेसन अलग हो गया, प्रोफेशन अलग है, तो वो ज़्यादा कमाएंगे। तो पचास हज़ार से लेके सत्तर अस्सी लाख रुपए तक आज़ाद वीज़ा में लोग कमा लेते हैं। और भैया यहाँ पे आते आते गलत कमेंट मत करना, लोग कमाते हैं। ठीक है, गलत कमेंट करने से पहले मुझे कॉल कर लेना, मैं नंबर दे दूंगा जो कमा रहे हैं। ठीक है भाई, तो ये प्रोसेस इसमें इस तरीके से रहेगा। मैंने आज़ाद वीज़ा के बारे में आपको बताया साथियों, फिर भी आपको ये लगता है कि इसमें कुछ कमी है तो आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज करें, व्हाट्सअप करें, इसमें इंक्रूमेंट करेंगे, सुधार करेंगे। बाकी मैंने कोशिश करके पूरी इंक्वायरी आपको सही तरीके से देने की कोशिश करी है साथियों। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि हर रोज़ ऐसे टॉपिक पे वीडियो नए नए आपको मिलते रहें, जिससे भविष्य में जब भी आप विदेश जाएँ तो कोई आपको गुमराह ना कर सके, झूठ ना बोल सके, जिससे धोखाधड़ी का आप शिकार होने से बच सके। जय हिंद, वंदे मातरम।